तो वेलकम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो हमारा होम पेज था website का, अ, उसका हम Blog Section जो बाकी रिमेनिंग पार्ट है वो हम कंप्लीट करेंगे डिज़ाइन। तो यहाँ पर हम सिंपल क्या करते हैं, अ, सबसे पहले अ, बार बार मैं जो भी टेक्स्ट लिखता हूँ मैं उसको क्या करता हूँ, मैं उसका जो फॉन्ट है वो मैं पॉपिंस करता हूँ। तो मैं इसकी सेटिंग ऐसी कर देता हूँ कि जो मेरा जो मेरा डिफ़ॉल्ट फॉन्ट स्टाइल है वो पॉपिन हो जाए। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, उसके लिए मैं सिंपल इधर जाता हूँ और इधर से हम साइट सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे हम जाएंगे ग्लोबल फॉन्ट और यहाँ पे मैं प्राइमरी को इसको चेंज कर दूंगा पॉपिंस में, पॉपिंस, और उसके बाद मैं इसको भी पॉपिंस में चेंज कर देता हूँ, पॉपिंस। उसके बाद इसको भी पॉपिंस में चेंज कर देता हूँ, पॉपिंस, और साथ ही साथ इसको भी मैं पॉपिंस में चेंज कर देता हूँ, पॉपिंस। ओके, इसको मैं यहाँ से अपडेट करता हूँ। मैं यहाँ से वापस जाता हूँ और यहाँ पर मैं टाइपोग्राफी, ओके, अब यहाँ पर टाइपोग्राफी में मैं इसको चेंज करता हूँ पॉपिंस में, पॉपिंस। और फिर अगर हम नीचे जाएं तो जो लिंक है, लिंक का भी मैं चेंज कर देता हूँ पॉपिंस में, पॉपिंस। फिर उसके बाद हमारी जो हेडिंग वन है उसको भी मैं चेंज कर देता हूँ पॉपिंस में। फिर इसी तरह हेडिंग टू को भी चेंज कर देता हूँ और heading three Poppins. Okay, so heading, heading four का क्या है, हेडिंग फोर पॉपिंस, और साथ ही साथ हेडिंग फाइव को भी हम पॉपिंस कर देते हैं और हमारी जो लास्ट हेडिंग है उसको भी हम पॉपिंस कर देते हैं। अब यानी कि मैं जो भी टेक्स्ट एंटर करूंगा वो डिफ़ॉल्ट उसका जो फॉन्ट होगा वो पॉपिंस होगा। तो यहाँ से मैं इसको अपडेट कर देता हूँ। Okay, go back to editor. अब यहाँ पर हम नीचे आते हैं, नीचे यहाँ पर आ, मैं प्लस के साइन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर अब मुझे दो सेक्शंस चाहिए। एक सेक्शन जो मुझे चाहिए वो चाहिए मेरे ब्लॉग्स के लिए, जो मेरे ब्लॉग्स शो हो रिसेंट, और दूसरा सेक्शन मुझे चाहिए जहाँ पर मेरा साइड बार शो हो। अब साइड बार जो है वो मुझे थोड़ा सा चाहिए, तो उसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं इसको एडिट करूँगा, सिंपल एडिट, और कॉलम विड्थ इसको मैं कर देता हूँ सेवेंटी फाइव। ओके, सेवेंटी फाइव, हम सेवेंटी जो भी है कोई भी ठीक है, सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव ठीक है। इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ सेवेंटी फोर। ओके, सेवेंटी फोर। फिर हम यहाँ पर इधर जाते हैं और इधर मैं सर्च करता हूँ ग्रिड पोस्ट। ये देखें, इसको यहाँ से मैं ड्रैग करूँगा और यहाँ पर मैं इसको ड्रॉप कर दूंगा। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर number of post to show इसको मैं कर देता हूँ वन। ओके, फोर वन, इसको हम वन कर देते हैं और फिर हम लेआउट में जाते हैं और मैं चाहता हूँ कि ये मेरा इधर भी वन शो हो और डिस्प्ले आइटम एज, इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं जिस तरह आप चाहते हैं, ठीक है। आप ये देखें, अ, अगर आप फ्लिप कर देते हैं तो ये कुछ इस तरह का शो होगा, अगर आप ग्रिड कर देते हैं तो ये सिंपल, अ, शो होगा। ये देखें, ये आप जिस तरह चाहते हैं आप इसको वैसे सेव कर सकते हैं। फिर अब हम यहाँ पर जाएंगे, डिस्प्ले को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अब मैं चाहता हूँ कि मुझे जो चीज़ें शो ना हो उनको मैं यहाँ से ऑफ कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ से कैटेगरीज ऑफ करता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ से ऑथर ऑफ कर देता हूँ और उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मेरी जो डेट है वो इधर ऊपर शो हो, इसको मैं कर देता हूँ बिफोर टाइटल। उसके बाद ये रीड मोर वाली जो ऑप्शन है इसको मैं बंद कर देता हूँ, यहाँ से मैं इसको नन कर देता हूँ। ओके, अब हम इसको थोड़ा सा स्टाइल कर लेते हैं। उसके लिए हम जाएंगे यहाँ से, अ, स्टाइल में और, अ, इमेज एस्पेक्ट रेशियो इसको मैं यहाँ से कस्टम कर देता हूँ और कस्टम करके इसको मैं कर देता हूँ zero point four five, zero point four five. Okay, ठीक है। अब इसी के साथ साथ मैं इसको कर्व कर देता हूँ थोड़ा सा, तो इसका बॉर्डर रेडियस मैं ट्वेंटी कर देता हूँ और, अ, यहाँ से हम टाइटल में जाते हैं और टाइटल का साइज मैं यहाँ से कर देता हूँ। अब हमारा जो फॉन्ट है वो डिफ़ॉल्ट तौर पे पॉपिंस है, तो यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ, ओके, इसको मैं फिफ्टीन कर देता हूँ। इसको अगर हम थोड़ा सा नीचे कर लें तो यहाँ से इसको मैं, अ, ट्वेंटी एट कर देता हूँ और जो इसका वेट है हम इसको थोड़ा सा बोल्डर कर देते हैं, अ, ओके, वेट हम इसका सिक्स हंड्रेड कर देते हैं और जो लाइन हाइट है इसको मैं ई एम पे करके वन पॉइंट फोर कर देता हूँ, वन पॉइंट फोर। ओके, उसके बाद हम, अ, इसको मैं करता हूँ पोस्ट इन्फो और पोस्ट इन्फो का साइज हम कर देते हैं टाइपोग्राफी में, इसका साइज मैं कर देता हूँ, अ, फिफ्टीन। ओके, और फिर इसके बाद हम करते हैं एग्जर्ट और एग्जर्ट का जो साइज है वो मैं सिक्सटीन कर देता हूँ। ओके, साइज इसको हम सिक्सटीन कर देते हैं और लाइन हाइट इसकी जो है इसको मैं ई एम पे करके वन पॉइंट सिक्स कर देता हूँ, वन पॉइंट सिक्स। ओके, अब यहाँ से मैं इसको सिंपल अपडेट कर देता हूँ। ओके, अब ये मेरा एक blog इस तरह शो होगा। मैं चाहता हूँ कि मेरे जो बाकी ब्लॉग्स हैं वो इसके नीचे शो हो। उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं सिंपल यहाँ पे जाऊँगा और जो हमारा, अ, ग्रिड पोस्ट था उसको मैं एक दफ़ा फिर यूज़ करता हूँ। ग्रिड पोस्ट इसको यहाँ से लाके मैं यहाँ पर ड्रैग कर देता हूँ। ओके, ये कुछ इस तरह का शो हो रहा है। ओके, अब यहाँ पर मैं इसको नंबर ऑफ पोस्ट, ये सारी चीज़ें आपने अपने हिसाब से कस्टमाइज करनी। मैं बस आपको एक खूबसूरत और मोबाइल रिस्पॉन्सिव website बना के दिखा रहा हूँ जिससे आपको समझ आ जाए कि हम इसकी सेटिंग किस तरह करेंगे, इसका फॉन्ट किस तरह चेंज करेंगे। ये सारी चीज़ें मैं बस आपको सिखा रहा हूँ। आपने ये सारी चीज़ें अपनी website के अकॉर्डिंग, अपने जो आपका क्लाइंट है आपने उसके अकॉर्डिंग चेंज करनी है। अ, अब इसके साथ ही हम डिस्प्ले पे जाते हैं, वही सेटिंग हम दोबारा कर लेते हैं। मैं कैटेगरीज ऑफ, ऑफ कर देता हूँ, ऑथर ऑफ कर देता हूँ और इसको मैं बिफोर टाइटल कर देता हूँ और यहाँ से मैं रीड मोर ऑफ कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ से हम जाते हैं कंटेंट में और यहाँ पे अगर आप चाहते हैं, ये देखें यहाँ पे मुझे ये पोस्ट शो हो रही है, ये blog शो हो रहा है, उसके नीचे भी मुझे यही blog शो हो रहा है। अगर आप इस चीज़ को ख़त्म करना चाहते हैं तो आप किस तरह करेंगे, आप सिंपल यहाँ पे आएंगे, ये देखें स्टार्ट ऑफसेट, इसको आप 1 कर दें। जैसे ही आप इसको 1 करेंगे तो ये सिर्फ एक दफ़ा शो होगा, उसके बाद इधर जो सेकंड मोस्ट रिसेंट पोस्ट होगी वो शो होगी। लेकिन अभी के लिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ क्योंकि अभी हमने, अ, हमारा सिर्फ एक blog है, तो अभी के लिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। उसके बाद हम जाते हैं यहाँ से स्टाइल पे और यहाँ से मैं इसका, अ, कस्टम करके इसको कर लेता हूँ, अ, 0.7। ओके, अ, तो ये कुछ इस तरह की शो हो रही है। उसके बाद हम इसका रेडियस कर देते हैं 20 और फिर मैं टाइटल पे जाता हूँ, इसका टाइटल हम सेट कर लेते हैं टाइपोग्राफी, और इसका साइज मैं कर देता हूँ 21 और उसके बाद इसको मैं ऊपर कर देता हूँ टाइटल को। अ, हम एग्जर्ट में जाते हैं और यहाँ से मैं टाइपोग्राफी और इसका जो साइज़ है वो मैं 15 कर देता हूँ और साथ ही साथ जो इसका वेट है वो डिफ़ॉल्ट तौर पे 400 होता है तो हम 400 कर देंगे इसको। अ, ये हमारा रेडी हो गया। अब हम कुछ स्पेस ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से इसका मैं जो फर्स्ट कॉलम है इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ एडवांस्ड, और यहाँ से मैं इसकी पैडिंग सेट कर लेता हूँ। पैडिंग मैं इसकी यहाँ से इसको, अ, इधर मैं 80 कर देता हूँ और इधर से मैं इसको 20 कर देता हूँ। ओके, ये कुछ इस तरह की शो हो रही है। उसके बाद हम क्या करते हैं, हम अपने, अ, सेकंड, अ, कॉलम को चूज करते हैं स्टाइल एडवांस्ड, और यहाँ पर इसका जो मार्जिन है उसको मैं बॉटम से कर देता हूँ 50, यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ 50। अब यहाँ पर ये नीचे थोड़ा सा इधर मार्जिन आ गया। ओके, अब हम, अ, हमारा ये वाला कॉलम एडिट हो चुका है। अब हम इसकी तरफ चलते हैं। सो, इसको अब यहाँ से मैं एडिट करता हूँ और यहाँ पर इसको हम यहाँ से एडिट करते हैं और यहाँ से मैं एडवांस्ड में जाता हूँ और एडवांस में मैं मेक श्योर कर लेता हूँ कि इसकी जो पैडिंग हो वो ज़ीरो हो। ठीक है, इसको मैं ज़ीरो ज़ीरो कर लेता हूँ और उसके बाद, अ, हम यहाँ पर एक इनर सेक्शन ऐड कर लेते हैं, इनर सेक्शन, और इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ओके, डिलीट। हमें सिर्फ यहाँ पर एक सेक्शन चाहिए तो मैंने बाकी सेक्शन डिलीट कर लिया। अब हम इस इनर सेक्शन को एडिट कर लेते हैं। यहाँ से मैं इसको चूज करता हूँ और यहाँ पर कॉलम्स गैप, यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ नो गैप। ओके, अब यहाँ पर मैं अपने ऑथर की डिटेल्स एंटर करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं यहाँ पर उसकी इमेज ऐड कर लेता हूँ। अ, उसके लिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ एडवांस्ड इमेज। ये देखें, इसको यहाँ से मैं इधर ड्रॉप करता हूँ और यहाँ से मैं उसकी इमेज चूज कर लेता हूँ, upload file, select files. Okay, मैं ये चूज कर लेता हूँ, ओपन। अब ये जो मैंने, अ, इमेज ऐड किया है, ये मैंने डेमो पर्पस के लिए ऐड किया, ठीक है। आपने यहाँ पर जो आपका ऑथर है आपने उसकी इधर ऐड करनी है, मैं सिर्फ डेमो पर्पस के लिए ऐड कर रहा हूँ। ओके, यहाँ से हम इसको फुल कर देते हैं साइज़ को, और उसके बाद हम स्टाइल पे जाते हैं और स्टाइल में जाके इमेज की जो मैक्स विड्थ है उसको मैं 50% कर देता हूँ। यहाँ पर आपने इसको परसेंट कर देना है, और जो इसका बॉर्डर रेडियस है उसको भी हम परसेंट पे करके 50 कर देते हैं, 50। तो ये कुछ इस तरह का शो हो रहा है। ओके, इसको हम परसेंट में करके यहाँ से मैं इसको 50 कर देता हूँ। ओके, तो ये कुछ इस तरह की शो होगी आपको। अब उसके बाद हम यहाँ से जाते हैं सेटिंग में और इसको सेंटर लाइन कर लेते हैं। अब अगर यहाँ से ये वर्क नहीं कर रहा, यहाँ से सेंटर अलाइन नहीं हो रहा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम जाएंगे सिंपल अपनी वेबसाइट में। इसको यहाँ से मैं अपडेट कर देता हूँ। तो अपडेट होने के बाद हम यहाँ से जाएंगे अपनी वेबसाइट पे। वेबसाइट पे हम जाते हैं और जो हमारी ये इमेज है इसको हम इंस्पेक्ट कर लेंगे। ओके, मैं नीचे जाता हूँ, ये मेरी इमेज है, इसको मैं राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट कर लेता हूँ। ओके, अब यहाँ पर ये मुझे इमेज शो हो रही है। अब य-, अब यहाँ पर ये आपको क्लास शो हो रही है, div class aux media image, ठीक है। इसको आपने क्या करना है, आपने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपने प्लस, ओके, और यहाँ पर आपने लिखना है सिंपल मार्जिन और इधर मार्जिन, और यहाँ पर आपने लिखना है ज़ीरो और साथ आपने लिखना है ऑटो। ओके, नाउ सिंपल हम इसको यहाँ से कॉपी करते हैं यहाँ तक कॉपी, और वा-, वापस हम जाते हैं एलिमेंटर में और इसको मैं क्लिक करता हूँ एडवांस्ड और यहाँ से कस्टम सी एस एस और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। ओके, जैसे ही मैंने इसको पेस्ट किया तो ये यहाँ पर सेंटर में आ गया। ओके, अब यहाँ से हम इसको अपडेट कर देते हैं। अब यहाँ पर हमें नेम चाहिए इसका, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं सिंपल यहाँ पर जाऊंगा और यहाँ पर मैं सर्च करूंगा मॉडर्न हेडिंग। इसको मैं सिंपल यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा इधर, और यहाँ पर मैं इसकी जगह मैं नाम लिखूंगा, तो नाम मैं लिख देता हूँ, जो ब्लॉगर है मेरा उसका नाम मैं यहाँ पर लिख देता हूँ माइक जोसेफ, जोसेफ। ओके, ये नाम आ गया उसका, और इसका कलर हम कर देते हैं डार्क ब्लैक। मैं यहाँ से स्टाइल में जाता हूँ, कलर, और ये कर देता हूँ मैं डार्क ब्लैक। ओके, अब यहाँ से मैं कंटेंट में वापस जाता हूँ। यहाँ पर हमारे पास जो सेकेंडरी हेडिंग है, इसके अंदर मैं लिखता हूँ photographer and blogger. Photographer, okay, इसको हम कैपिटल में लिख लेते हैं, फोटोग्राफर एंड ब्लॉगर। ओके, और उसके बाद हम डिस्क्रिप्शन में जाते हैं और यहाँ पर मैं कुछ डिस्क्रिप्शन ऐड कर लेता हूँ। हम कुछ भी लिख लेते हैं, did you come here for something in particular or just general Riker bushing bashing. Okay, uh, so and blowing into. Okay, यहाँ पर ये मैंने कुछ डिस्क्रिप्शन ऐड कर लिया। ओके, अब इसको हम सेंटर लाइन कर लेते हैं। यहाँ से मैं इसको सेंटर लाइन कर देता हूँ और उसके बाद हम स्टाइल में जाते हैं और स्टाइल में सबसे पहले हम हेडिंग को थोड़ा सा सेट कर लेते हैं। हेडिंग, हेडिंग का मैं साइज़ चेंज कर लेता हूँ, तो उसके लिए मैं जाऊँगा टाइपोग्राफी में और यहाँ से इसका साइज़ मैं कर देता हूँ अराउंड 20। ओके, वेट इसका मैं कर देता हूँ बोल्ड। उसके बाद हम लाइन हाइट इसकी सेट कर लेते हैं, वो ई एम पे करके हम कर देते हैं one point three, one point three. So हम इसका मार्जिन सेट कर लेते हैं। यहाँ से मैं इसको अनलिंक करता हूँ और टॉप से मैं इसका मार्जिन कर देता हूँ 20 और बॉटम से हम इसका मार्जिन कर देते हैं 7। ओके, अब उसके बाद हम जाते हैं हमारी जो सेकेंडरी हेडिंग है हम उसको सेट कर लेते हैं थोड़ा सा। हम सेकेंडरी हेडिंग में जाएंगे और यहाँ से मैं इसका साइज़ चेंज कर लेता हूँ। साइज़, साइज़ मैं इसका कर देता हूँ 15 और वेट इसका 400 कर देता हूँ। और उसके बाद जो लाइन हाइट है इसकी वो हम कर देते हैं one point four, अ, 1.5 मैं कर देता हूँ। और जो लेटर स्पेसिंग है वो हम इसकी कर देते हैं 1.8। Okay, now it's looking good. तो अब हम क्या करते हैं, इसका जो कलर है मैं कलर भी इसका थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ। अ, ओके, अ, कलर, कलर यहाँ से मैं इसका कर देता हूँ टेक्स्ट। अ, यहाँ से हम टाइपोग्राफी में जाएंगे और डिस्क्रिप्शन का साइज मैं कर देता हूँ, अ, 16। ओके, और इसका जो वेट है वो हम थोड़ा लाइट रखते हैं, वो मैं रख देता हूँ, अ, 400। और उसके बाद लाइन हाइट जो है इसकी वो हम ई एम पे करके कर देते हैं one point six, one point six. अ, तो हमारा ये वाला जो सेक्शन है ये रेडी हो गया। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं एक और इनर सेक्शन ऐड कर लेता हूँ। इसको मैं यहाँ से ड्रैग करके नीचे ले आता हूँ। ओके, और इस पर इसको मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं फिर, अ, इसको, अ, हम कर देते हैं कॉलम गैप, नो गैप। और उसके बाद यहाँ से मैं हेडिंग ऐड कर लेता हूँ यहाँ पर, और टाइटल इसका मैं यहाँ से कर देता हूँ subscribe and follow, subscribe and follow. Okay, इसको मैं सेंटर लाइन कर देता हूँ और यहाँ से इसका जो कलर है वो मैं डार्क ब्लैक कर देता हूँ। उसके बाद हम, अ, टाइपोग्राफी में जाते हैं और इसका जो साइज़ है वो मैं 20 कर देता हूँ और साथ ही साथ जो इसका वेट है उसको मैं बोल्ड कर देता हूँ और जो लाइन हाइट है उसको मैं ई एम पे करके 1.3 कर देता हूँ। ओके, अ, ओके, यहाँ पर मैं, अ, इसको ये एस छोटा कर लेता हूँ, सब्सक्राइब एंड फॉलो। ओके, अब यहाँ पर हम, अ, सोशल मीडिया आइकन ऐड कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ एडवांस्ड इमेज। ओके, इसको यहाँ से मैं, अ, इधर ऐड करता हूँ और यहाँ से मैं इमेज चूज करता हूँ, अपलोड फाइल्स, सिलेक्ट फाइल्स।
और यहाँ से मैं ये आइकन्स चूज़ कर लेता हूँ, इनको मैं सिंपल ऐड कर लेता हूँ, ओपन। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यूट्यूब वाला आइकन ऐड कर लेता हूँ, इंसर्ट मीडिया, और यहाँ से इसका जो साइज़ है वो मैं फुल कर देता हूँ। ओके, फिर उसके बाद हम स्टाइल में जाते हैं और यहाँ से जाके मैक्स विड्थ मैं कर देता हूँ 50 पिक्सल्स। मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मेरा यूज़र इस पर क्लिक करे तो ये रीडायरेक्ट कर दे मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो उसको लिंक करने के लिए यहाँ से जो मेरा यूट्यूब चैनल है उसका यहाँ से मैं लिंक कॉपी करूँगा और यहाँ पर सिंपल मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, पेस्ट। और यहाँ से फिर हम एडवांस में जाते हैं और यहाँ से मैं सिंपल विड्थ में जाता हूँ, इनलाइन ऑटो। ओके, और मार्जिन मैं कर देता हूँ राइट से मैं इसका मार्जिन कर देता हूँ 5। ओके, अब हम इसको कर देते हैं duplicate 5 time, duplicate, okay, once more duplicate, duplicate again and again. Okay, ये मेरा कुछ यूँ हो गया। अब मैं यहाँ से इसको एडिट करता हूँ और चूज़ इमेज, और यहाँ से मैं Facebook की इमेज चूज़ करता हूँ। ओके, इसको मैं लिंक कर देता हूँ अपने Facebook अकाउंट से और यहाँ पर सिंपल मैं पेस्ट कर देता हूँ। ओके, पेस्ट। तो Facebook अकाउंट भी मैंने लिंक कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ से जाता हूँ, इसकी इमेज चेंज कर लेता हूँ और हम ट्विटर कर लेते हैं, इंसर्ट मीडिया। और इसी तरह आपने यहाँ पर अपना जो ट्विटर का लिंक है आपने वो एंटर करना है, तो ये ट्विटर भी लिंक हो जाएगा। फिर उसके बाद चूज इमेज, इंस्टाग्राम, और साथ ही साथ इसको भी मैं चेंज कर लेता हूँ। ओके, अब मैं आ, इसको कॉलम को एडिट करता हूँ, एडिट कॉलम। ओके, अब यहाँ से इसको मैं एडिट करता हूँ और इधर इसको मैं सेंटर कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ से हम इसको अपडेट कर देते हैं। ओके, अपडेट करने के बाद इसको कॉलम को मैं एडिट करता हूँ, एडवांस में जाते हैं और इसका मार्जिन मैं टॉप से कर देता हूँ 35। Okay, now it's look better. Okay, यहाँ से मैं इसको अपडेट कर देता हूँ और इस सेक्शन को मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं इनर सेक्शन ऐड कर लेता हूँ इधर कि इसको हम नीचे ले आते हैं इसके, और यहाँ पर मैं इसको करता हूँ डिलीट और इस सेक्शन को मैं करता हूँ कॉपी और यहाँ पर मैं इसको सिंपल कर देता हूँ पेस्ट और इसको हम कर देते हैं डिलीट। तो ये कुछ यूं शो हो रहा है हमें। ओके, अब यहाँ से जो इसका टेक्स्ट है इसको मैं चेंज कर देता हूँ और इसके टेक्स्ट की जगह मैं लिख देता हूँ must read article, read articles, articles. Okay, और इनको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ क्योंकि मुझे ये नहीं चाहिए। ओके, डिलीट, डिलीट। ओके, अब इसके नीचे यहाँ से मैं विजेट ऐड कर लेता हूँ। उसके लिए मैं जाता हूँ इधर और इधर मैं सर्च करता हूँ पॉपुलर पोस्ट, पॉपुलर पोस्ट विजिट्स। सो ये यहाँ पर शो नहीं हो रहा, उसके लिए मुझे इधर नीचे जाना पड़ेगा। हम नीचे जाते हैं, नीचे यहाँ पर WordPress का आ रहा है, मैं इसके नीचे जाता हूँ और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ पॉपुलर पोस्ट। ओके, ये देखें पॉपुलर पोस्ट विजिट, इसको यहाँ से मैं इधर ड्रॉप करता हूँ तो ये कुछ इस तरह का शो हो रहा है। ओके, अब यहाँ से मैं रिसेंट और कमेंट जो है इनको मैं ऑफ कर देता हूँ, recent tab, comment tab. Okay now, तो अब ये कुछ इस तरह का शो हो रहा है। अ, उसके बाद डिस्प्ले इमेज, टाइटल, डेट। उसके बाद हम जाते हैं यहाँ से एडवांस्ड में और यहाँ से मैं कस्टम सीएसएस में जाता हूँ। अब इसका जो कोड है वो हम सिंपल यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। मैं कोड आपको एक दफ़ा शो कर देता हूँ। हम इसको अगर बड़ा कर लें तो आप सिंपल यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करें और ये कोड आप लिख सकते हैं सारा। ठीक है, मैं इसको नीचे भी कर देता हूँ। ये देखें, आपने सिंपल वीडियो पॉज करनी है और इसको आपने एज इट इज़ लिख लेना। ओके, इसको अब हम यहाँ से क्या करते हैं, कॉपी करते हैं सारा। इसको यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी, और यहाँ पर जाके मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। ओके, ये मेरा कुछ इस तरह का शो हो रहा है। अब अगर आप यहाँ से इसका साइज वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो आप चेंज कर सकते हैं। आप सिंपल यहाँ पर जाएं, ये देखें फॉन्ट साइज आप इसको अगर आप यहाँ से 17 करते हैं तो ये थोड़ा इसका साइज चेंज हो जाएगा। फिर आप फॉन्ट वेट चेंज कर सकते हैं, लाइन हाइट चेंज कर सकते हैं। आप इसको जिस तरह अगर मैं इसको 1.5 कर दूं तो ये देखें मैं इसको 1.3 रहने देता हूँ। ओके, तो उसके बाद इसको हम कर देते हैं अपडेट। सो ये अपडेट हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, इधर जाते हैं और यहाँ से मैं इनर सेक्शन ऐड करता हूँ, ऐड इनर सेक्शन, और इसको यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। और यहाँ पर सिंपल मैं इसको एडिट करता हूँ, edit, okay edit, no gap. यहाँ पे मैं मॉडर्न हेडिंग ऐड कर लेता हूँ। हम इधर जाते हैं और सर्च करते हैं मॉडर्न हेडिंग। इसको यहाँ से मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ इधर। ओके, अब इसका टाइटल मैं यहाँ पर लिखता हूँ join the, okay join the newsletter. Okay, उसके बाद हम सेकेंडरी डिस्क्रिप्शन में जाते हैं और यहाँ पर मैं बिफोर टेक्स्ट लिखता हूँ, you okay will receive the latest news and updates on your favorite फेवरेट्स। ओके, अब यहाँ पर हम ऊपर जाते हैं। ऊपर मैं सिंपल यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, कॉपी, और इधर मैं आके इसको पेस्ट स्टाइल कर देता हूँ सिंपल। हाँ, ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। ओके, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ मेल चिम्प, इसको यहाँ से मैं ड्रैग करता हूँ और यहाँ पर मैं इसको ड्रॉप कर देता हूँ। ओके, ये कुछ इस तरह का शो हो रहा है हमें। आ, तो इसकी हम स्टाइल में जाते हैं और स्टाइल में मैं आ, नीचे हम जाते हैं सब्सक्राइब बटन। ओके, यहाँ पर बॉर्डर टाइप, ओके यहाँ पर हम जाएंगे बैकग्राउंड टाइप, मैं इसको चूज़ करता हूँ और यहाँ से आ, इसको हम करते हैं कलर, इसका मैं चूज़ करता हूँ okay E six three one nine six. Okay, colour इसका मैं ये चूज़ करता हूँ। उसके बाद हम सिंपल जाते हैं बॉर्डर रेडियस में। Okay, where is border radius, ये रहा हमारा बॉर्डर रेडियस, इसको मैं ट्वेंटी कर देता हूँ। ओके, फिर उसके बाद हम जाते हैं टाइपोग्राफी, यहाँ पर हम जाते हैं और साइज इसका मैं कर देता हूँ टेक्स्ट का सिक्सटीन और उसी के साथ सिक्सटीन, और उसके बाद हम जाते हैं इनपुट में और यहाँ पर इसका बॉर्डर रेडियस भी मैं कर देता हूँ ट्वेंटी। ओके, इसका बॉर्डर रेडियस मैं थोड़ा ज़्यादा कर देता हूँ, इसको मैं थर्टी कर देता हूँ यहाँ से। और उसके बाद यहाँ से मैं इसको एडिट करता हूँ और इसका मैं कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ। हम स्टाइल में जाते हैं, बैकग्राउंड टाइप, और इसका कलर मैं यहाँ से सेट कर देता हूँ एफ वन। ओके, ये कलर हम इसका सेट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से मैं जाता हूँ एडवांस्ड में और मार्जिन इसका मैं कर देता हूँ सिक्सटी और पैडिंग इसकी मैं कर देता हूँ यहाँ से आ, हम इसको कर देते हैं फोर्टी, फिर उसके बाद ट्वेंटी फाइव, फोर्टी और ट्वेंटी फाइव। तो ये कुछ इस तरह का शो हो रहा है। और इसको भी मैं रेडियस में कर लेता हूँ, उसके लिए मैं स्टाइल में जाता हूँ, यहाँ पर बॉर्डर, बॉर्डर रेडियस इसको मैं कर देता हूँ ट्वेंटी और यहाँ से मैं इसको अपडेट करता हूँ और हम इसको यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये हमें कुछ यूँ शो हो रहा है, ये हमें यहाँ पर कुछ यूँ शो हो रहा है। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, आ, आ, हम सिंपल ये देख लेते हैं कि जो पेज हमने क्रिएट किया ये मोबाइल फ्रेंडली है या नहीं है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर जाता हूँ रिस्पॉन्सिव मोड और यहाँ से मैं मोबाइल वाले ऑप्शन पे जाता हूँ। ओके, तो मोबाइल पे हमारी वेबसाइट कुछ यूँ शो हो रही है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं इसको टेक्स्ट को चूज़ करता हूँ और यहाँ से मैं इसको सेंटर लाइन कर देता हूँ और इसका जो साइज़ है वो मैं छोटा कर लेता हूँ। उसके लिए यहाँ पर मैं इसको कर लेता हूँ थर्टी थ्री। ओके, Now it's looking good. फिर हम सेकंड टेक्स्ट पे जाते हैं, uh, इसको भी हम सेंटर लाइन कर लेते हैं, इसको भी हम सेंटर लाइन कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं इसको सेंटर लाइन करता हूँ और इसका साइज़ भी मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। तो इसका साइज़ मैं कर देता हूँ अराउंड 15 हम कर देते हैं। ओके, उसके बाद हम इसको चूज़ करते हैं ईमेल बटन को, और हम यहाँ से स्टाइल में जाते हैं और स्टाइल में मैं जाता हूँ और यहाँ पर मैं इसकी विड्थ कर देता हूँ three hundred. Okay, now it's looking better. और फिर हम यहाँ से नीचे जाते हैं सब्सक्राइब बटन, और यहाँ पर मैं इसकी मैक्स विड्थ कर देता हूँ 180 है, इसको मैं 300, इसको भी 300 कर देता हूँ। और उसी के साथ साथ इसकी हाइट मैं कर देता हूँ 70, बल्कि हम 65 कर देते हैं। सो, उसके बाद हम क्या करते हैं, हम नीचे आते हैं, यहाँ पर इसको मैं चूज़ करता हूँ और इसका ये जो स्पेस है इसको मैं कम कर देता हूँ, इसको स्पेस को मैं कर देता हूँ 200। ओके, नाउ इसको मैं कर देता हूँ 230। Okay, now it's looking good. उसके बाद ये सही लग रहा है, इसको हम नहीं छेड़ेंगे। फिर हम इधर आते हैं, uh, इसको यहाँ से मैं एडिट करता हूँ और यहाँ पर सिंपल मैं एडवांस में जाता हूँ, इसको यहाँ से मैं चूज़ कर देता हूँ। यहाँ से इसकी राइट से भी मैं पैडिंग कर देता हूँ 20। Okay, now it's looking good. फिर हम नीचे जाते हैं और नीचे इट्स ऑलराइट। फिर हम और नीचे जाते हैं और इसकी पैडिंग भी मैं कर देता हूँ ट्वेंटी, राइट से भी ट्वेंटी और लेफ्ट से भी ट्वेंटी। ओके, इसको भी हम देख लेते हैं, इट्स ऑलराइट। ओके, इसकी पैडिंग भी मैं ट्वेंटी ट्वेंटी कर देता हूँ। ओके, ट्वेंटी एंड ट्वेंटी। फिर इसी तरह इसकी पैडिंग भी मैं ट्वेंटी कर देता हूँ, ट्वेंटी और ट्वेंटी। ठीक है, इसकी भी पैडिंग हम चेंज कर देते हैं। ओके, ट्वेंटी ट्वेंटी। ओके, अब हमारी वेबसाइट कुछ इस तरह शो हो रही है हमें। ठीक है, ये देखें, now it's looking good and mobile friendly. So ये देखें, uh, इसको भी हम कर देते हैं, इसकी पैडिंग भी हम देख लेते हैं twenty twenty. Okay, it's alright. So इसको यहाँ से मैं अपडेट कर देता हूँ। ओके, ये अपडेट हो चुका है। अब हम यहाँ से uh, वापस जाते हैं। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मेरा ये वाला जो सेक्शन है इधर मैं राइट क्लिक करता हूँ और राइट क्लिक करके मैं इसको सेव एज टेम्पलेट कर लेता हूँ, ताकि अगर बाद में मुझे कभी यूज़ करना पड़े तो मैं यहाँ से इसको टेम्पलेट इसका यूज़ कर लूँ। इसका नाम मैं रखता हूँ होम राइट साइड बार, यानी अब बाद में अगर मुझे कभी इसकी ज़रूरत पड़ी तो मैं सिंपल यहाँ से इसका टेम्पलेट यूज़ कर लूँगा। ओके, यहाँ पर ये देखें ये मेरा टेम्पलेट आ गया। इसको यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने देखा कि हम इसका जो हमारा होम का रिमेनिंग पार्ट था blog वाला, हम उसको किस तरह क्रिएट करेंगे, उसको किस तरह डिज़ाइन करेंगे और जो हमारा राइट साइड बार है उसको हम किस तरह डिज़ाइन करेंगे। और साथ ही साथ हमारी जो website है हमने इसको मोबाइल फ्रेंडली भी बनाया। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आई या आप WordPress से रिलेटेड कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।